तो हेलो साथियों, नमस्कार, स्वागत है आपका अपने चैनल Success Junction एक कदम सफलता की ओर में। और हम लेकर के आ गए हैं आपके लिए MP police कांस्टेबल 2023 की दृष्टि से अति महत्वपूर्ण ट्रेंडिंग टॉपिक है पादप जगत एवं जंतु जगत का वर्गीकरण। आपने पहली और दूसरी Shift दोनों में देखा है कि प्रोटिस्टा क्या होता है और आपका थैलोफाइट्स क्या होता है, जीरोफाइट्स क्या होता है। यहाँ से बहुत सारे प्रश्न पूछे जा रहे हैं, तो हर Shift में तीन से चार प्रश्न यहाँ से आ रहे हैं। ब्रायोफाइट्स क्या होता है, टेरिडोफाइट्स क्या होता है, इन सब के बारे में आज हम आपको डिटेल में क्वेश्चन कराने वाले हैं, जो आपके आबकारी, पटवारी, वन रक्षक एवं अन्य सभी भर्ती परीक्षाओं में जो प्रश्न आपके पूछे गए हैं पादप जगत वर्गीकरण से, उनको आज हम इस वीडियो में कवर करने वाले हैं। तो वीडियो को लाइक कर दीजिए, चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, क्योंकि हर एक Shift का एग्जाम एनालिसिस आपको टाइम टू टाइम आपके अपने चैनल Success Junction पर देखने को मिलता है। अगली किसी भी Shift में अगर आपका एग्जाम है तो आप अपने प्रश्नों को इस नंबर पर व्हाट्सएप कर सकते हैं अपने नाम के साथ में। नंबर है seven zero five two five four seven double zero three. इस नंबर पर अपने नाम के साथ में जितने भी प्रश्न आपको याद रहे, एग्जाम सेंटर से बाहर निकलते ही आप अपने नाम के साथ में इस नंबर पर उन प्रश्नों को सेंड करने की कृपा कीजिएगा, जिससे कि एग्जाम एनालिसिस में रियल प्रश्नों के साथ में अन्य लोगों को भी मदद मिल सके। तो चलिए शुरुआत करते हैं। वीडियो को लाइक कर दीजिए, चैनल को सब्सक्राइब करके नोटिफिकेशन बेल जरूर दबा लीजिए। आइए देखते हैं पहला प्रश्न क्या है आपके पादप जगत वर्गीकरण से। ये सारे प्रश्न या तो पटवारी में पूछे गए हैं या आबकारी में या फिर आपके वन रक्षक एग्जाम में पूछे गए हैं, और यही प्रश्न, यही ट्रेंडिंग सेम टू सेम यहाँ पर mp police ने भी पकड़ रखा है। तो चलिए शुरुआत करते हैं। पहला प्रश्न है, जीवों के नामकरण और वर्गीकरण के विज्ञान को क्या कहा जाता है? एमपी पटवारी में पूछा गया है, इसको हम वर्गीकी कहते हैं, या फिर इंग्लिश में ज़्यादातर पूछा जाता है तो इंग्लिश में इसे हम टैक्सोनॉमी कहते हैं। ठीक है, तो देख लीजिए पूरी जानकारी इस प्रश्न के बारे में। तो जीवों के वर्गीकरण के वैज्ञानिक मानदंडों का उपयोग सर्वप्रथम अरस्तु के द्वारा किया गया था, इसलिए अरस्तु को वर्गिकी या फिर टैक्सोनॉमी का पिता भी कहा जाता है। उन्होंने पादपों को लक्षण के आधार पर वृक्ष, झाड़ी और शाक, इन तीन चीज़ों में वर्गीकृत किया था। वृक्ष मतलब आपको पता है पेड़ होते हैं, झाड़ी मतलब आपको जैसे कि लताएं होती हैं, लौकी और कद्दू वद्दू की लताएं हो गई, और शाक कौन सी जो साग सब्जियां आपकी हो जाती हैं वो इसके अंतर्गत आ जाती हैं। तो तीन भागों में इसको इन्होंने जो है चेंज कर दिया था, तीन भागों में इन्होंने इसको वर्गीकृत कर दिया था, इसलिए वर्गिकी टैक्सोनॉमी का पिता अरस्तु को कहा जाता है। चलिए आगे बढ़ते हैं और देखते हैं अगला प्रश्न क्या पूछा जाए। देखिए अगला प्रश्न है, जैव विकास की अवधारणा को सबसे पहले किसने दिखाया था, किसने दर्शाया था जैव विकास की अवधारणा को? यह भी प्रश्न आपके एमपी पटवारी में ही पूछा गया है। सही आंसर है चार्ल्स डार्विन के द्वारा जैव विकास की अवधारणा को सबसे पहले दिया गया था। चलिए कुछ जानकारी आपको देते हैं। देखिए तो जैव विकास की अवधारणा को सबसे पहले चार्ल्स डार्विन ने अठारह सौ उनसठ में अपनी पुस्तक the origin of species, अब ये इनकी पुस्तक का नाम आपके फॉरेस्ट गार्ड के एग्जाम में पूछा गया था। ये पूछा गया था कि किस पुस्तक में इन्होंने जैव विकास की अवधारणा के बारे में बताया है, तो पुस्तक का नाम आपको जरूर याद रखना है। आगे आप देखेंगे कि आपके एग्जाम में देखने को मिलेगा The origin of species, ये किसकी पुस्तक है? चार्ल्स डार्विन की है। इसी पुस्तक में इन्होंने जैव विकास के बारे में बताया था। कब ये पुस्तक लॉन्च की गई थी? अठारह सौ उनसठ में, ये भी आपको याद रखना है। अगला प्रश्न देखिए, द्विनाम पद्धति का जनक किसे माना जाता है? ये आपका आबकारी का प्रश्न है। सही आंसर हो जाएगा कैरोलस लीनियस को द्विनाम पद्धति का जनक माना जाता है। देखिए कुछ जानकारी, द्विनाम पद्धति की शुरुआत कब हुई थी? तो अठारहवीं सदी में कैरोलस लीनियस के द्वारा इसकी शुरुआत की गई थी द्विनाम पद्धति की, ठीक है। इसीलिए इनको कैरोलस लीनियस को इसका जनक भी माना जाता है। लीनियस ने सभी पादपों और प्राणियों को क्रमशः प्लांटी और एनिमिलिया में विभाजित किया, यानी जितने भी पादप होते हैं उनको इन्होंने प्लांटी कहा था, जितने भी प्राणी होते हैं उन्हें इन्होंने जो है एनिमिलिया कहा था। तो ये द्विजगत जो प्रणाली का विभाजन किसने किया था? तो कैरोलस लीनियस के द्वारा इसका नामकरण किया गया था, ठीक है। चलिए भाई आगे बढ़ते हैं। अगला प्रश्न, पांच जगत का वर्गीकरण किसने किया था? फिर पंच जगत वर्गीकरण किसने किया था? ये आपका फॉरेस्ट गार्ड का प्रश्न है। सही आंसर हो जाएगा रॉबर्ट विटेकर के द्वारा पंच जगत वर्गीकरण का सिद्धांत दिया गया था, ठीक है। चलिए देखिए इसके बारे में कुछ जानकारी। तो रॉबर्ट विटेकर ने उन्नीस सौ उनहत्तर में पंच जगत प्रणाली की शुरुआत की थी। डेट याद रखिए, उन्नीस सौ उनहत्तर में पंच जगत प्रणाली की शुरुआत की थी। इस वर्गीकरण को उन्होंने Monera, Protista, Fungi, Plantae, Animalia इन पांच में विभाजित किया था। तो याद रखना ये पंच जगत वर्गीकरण किसने किया था? रॉबर्ट विटेकर ने पंच जगत वर्गीकरण किया था। इन, इन, इन्होंने पांच भागों में बांटा था। ये पांच भाग कौन कौन से हैं? तो मोनेरा है, प्रोटिस्टा है, फंजाई है, प्लांटी और एनिमिलिया, इन पांच भागों में इन्होंने बांटा था, ठीक है। ये रॉबर्ट विटेकर ने किया था। आगे बढ़ते हैं अगला प्रश्न। अब यहाँ से आपका शुरुआत हो जाता है जो प्रश्न आपके mp police में अभी ट्रेंडिंग में जो प्रश्न अभी पूछे जा रहे हैं, तो देख लीजिए। नील हरित शैवाल को किस वर्ग में रखा गया है? तो नील हरित शैवाल को हमने मोनेरा वर्ग में रखा है, यह आपको याद रखना है। नील हरित शैवाल मोनेरा वर्ग के अंतर्गत आता है। देखिए कुछ जानकारी, तो मोनेरा ऐसे जीव होते हैं जिनमें ना तो संगठित केंद्रक होता है और ना ही संगठित कोशिकांग होता है। आपसे यही प्रश्न आगे पूछा जाएगा, ऐसे जीव जिनमें ना तो केंद्रक हो और ना ही कोशिकांग हो, उनको किस उसमें ग्रुप में रखेंगे? तो उसको मोनेरा ग्रुप के अंदर रखा जाएगा, यह आपको याद रखना है। आगे प्रश्न बनेगा, जीवाणु हो गए आपके, नील हरित शैवाल हो गए, साइनोबैक्टीरिया हो गए, माइकोप्लाज्मा हो गए, जो इन ये सारे जंतु हो गए, इनको हम किसमें रखते हैं? मोनेरा के अंतर्गत रखते हैं। ये उदाहरण आपसे पूछे जाएंगे क्योंकि ये उदाहरण आपके फॉरेस्ट गार्ड में पूछे गए हैं। जीवाणु, नीलहरित शैवाल, साइनोबैक्टीरिया, माइकोप्लाज्मा, इनको किसके अंतर्गत रखा जाता है? तो मोनेरा के अंतर्गत इनको रखा जाता है, ठीक है। आगे बढ़ते हैं भाई, वीडियो पसंद आ रही तो वीडियो को लाइक जरूर कर देना। कोई भी नया ट्रेंडिंग टॉपिक आपके एग्जाम में पूछा जाता है, चाहे वो आपका पटवारी का एग्जाम हो, चाहे आपका फॉरेस्ट गार्ड हो, चाहे आपका आबकारी हो, चाहे आपका mp police हो, कोई भी नया ट्रेंडिंग टॉपिक पूछा जाता है तो उसके ऊपर हम तुरंत वीडियो बनाते हैं। कल ही ये प्रश्न पूछे जा रहे हैं, कल से हमने देखा कि चार से पाँच प्रश्न हर Shift में पूछे गए हैं, तो इनके ऊपर हमने एक वीडियो बना दी है, इसको आप देख करके जाएंगे तो आराम से ये चार से पाँच प्रश्न आपके कवर हो जाएंगे। आगे बढ़ते हैं, अगला प्रश्न देखिए, एक कोश की यूकैरियोटिक जीवों को किस वर्ग में रखा गया है? याद रखना, एक कोश की जो यूकैरियोटिक जीव है, सेम टू सेम ऐसा ही प्रश्न पूछा गया है फॉरेस्ट में कि एक कोश की यूकैरियोटिक जीवों को किस ग्रुप में रखा है? तो एक कोश की यूकैरियोटिक जीवों को प्रोटिस्टा ग्रुप में रखा गया है, ठीक है। किस वर्ग में? प्रोटिस्टा वर्ग में रखा गया है। तो देख लीजिए, एक कोश की एक कोश की के अंदर कौन कौन आएगा? शैवाल हो गया आपका, प्रोटोजोआ हो गया। प्रोटोजोआ में भी कौन कौन? अमीबा, पैरामीशियम, यूग्लीना, ये तीनों एग्जाम्पल पूछे गए थे आबकारी में अलग अलग Shift में कि अमीबा को किस ग्रुप में रखते हैं, तो अमीबा को प्रोटिस्टा में रखते हैं, पैरामीशियम को भी प्रोटिस्टा में रखते हैं, यूग्लीना वाला भी हम प्रोटिस्टा के अंतर्गत ही रखते हैं, ठीक है। इस श्रेणी के अंतर्गत ये अमीबा, पैरामीशियम, यूग्लीना, ये तीनों प्रोटिस्टा के अंतर्गत ही आते हैं क्योंकि ये एक कोश की होते हैं और यूकैरियोटिक होते हैं, ठीक है। चलिए भाई आगे बढ़ते हैं। अगला है, काइटिन की जटिल कोशिका भित्ति किसमें पाई जाती है? काइटिन की जटिल कोशिका भित्ति किसमें पाई जाती है? तो चलिए आंसर देख लेते हैं। जो फंजाई होते हैं उनमें काइटिन की जटिल कोशिका भित्ति पाई जाती है। तो फंजाई के अंदर ये जटिल कोशिका भित्ति पाई जाती है। अब ये फंजाई के ग्रुप में किसको किसको रखा गया है? तो यीस्ट हो गए आपके, मोल्ड हो गए, मशरूम हो गए, पेनिसिलियम हो गए, इनको जो है फंजाई के ग्रुप में रखा गया है। ये चारों एग्जाम्पल आपको याद रखने हैं, यीस्ट, मोल्ड, मशरूम, पेनिसिलियम, ठीक है। चलिए वीडियो को लाइक करके और कमेंट बॉक्स में कमेंट करना ये वीडियो आपको कैसी लग रही है। आपके कमेंट ही ये निर्धारित करेंगे कि इसके बाद में हम जंतु जगत का वर्गीकरण लेकर के आएंगे। अभी फिलहाल padap jagat ka vargikaran mp police में पूछा जा रहा है। अगर जंतु जगत की तरफ ये लोग बढ़ते हैं तो तुरंत हम जंतु जगत का भी वर्गीकरण बना देंगे, ठीक है। चलिए देखिए, कवक और शैवाल का सहजीवन किसे कहते हैं? ये तो बहुत ही फेवरेट प्रश्न है आपके एमपी पीएससी का भी, एमपी व्यापम का भी और एसएससी में पूछा जाता है। तो लाइकेन को कवक और शैवाल का सहजीवन कहा जाता है। अब ये सहजीवन होता क्या है सर, आइए देख लेते हैं। जब दो पौधे या जीवधारी साथ साथ रहते हैं तथा एक दूसरे को लाभ पहुंचाते हैं तो उन्हें हम सहजीवी कहते हैं और इस क्रिया को सहजीवन कहते हैं। यानी कि दो लोग मिलकर के अपना खाना बनाते हैं भाई, कोई सामान ले आता है और कोई आग जलाता है तो कोई रोटी सेकता है। आप लोग रह भी रहे होंगे हॉस्टल में या फिर रूम लेकर के तैयारी कर रहे हो तो आप अगर आपके साथ में आपका जो रूममेट है वो आपका सहजीवी है, आज से उसको आप लाइकेन कहना, ठीक है ना। क्योंकि मान लीजिए आप रोटी बना रहे हैं, वो आटा लगा देता है, वो सब्जी काट देता है, आप सब्जी छौंक देते हैं, तो क्या हो रहा है, सहजीवन हो रहा है। इस क्रिया को हम सहजीवन कहते हैं और इसको हम सहजीवी कहते हैं और लाइकेन जो है वो सहजीवन का एक उदाहरण होता है, ठीक है। चलिए, लाइकेन जीवन का, लाइकेन जीवन का एक जटिल रूप है। जो लाइकेन है आपका वो सहजीवन का, थोड़ा मिसप्रिंट हो गया, हम इसको एडिट करके जो है इसकी पीडीएफ डाउनलोड अपलोड करेंगे, ठीक है। तो जो लाइकेन है वो सहजीवन का एक जटिल रूप है। दो अलग अलग जीवों, एक तो कवक होता है और एक शैवाल होता है, सहजीवी साझेदारी है जिसमें प्रमुख भागीदार कवक होता है। यानी कि आपके कवक और शैवाल का सहजीवन ही लाइकेन होता है, जिसमें प्रमुख रूप से कौन भागीदार होता है, तो कवक जो है इसमें प्रमुख रूप से भागीदार होता है, ठीक है। चलिए आगे बढ़ते हैं।
सभी पौधों को किस वर्ग में रखा गया है? जितने भी पौधे हैं इन्हें किस वर्ग में रखा गया है? तो इनको हम प्लांटी कहते हैं। ऊपर भी आपको बता क्या है, ये पौधों को किस वर्ग में रखा है? पौधों को प्लांटी में रखा गया है, ठीक है। देख लीजिए, इस वर्ग में कोशिका भित्ति वाले बहुकोशिकीय यूकैरियोटिक जीव आते हैं। प्लांटी में बहुकोशिकीय यूकैरियोटिक जीव आते हैं जिनमें कोशिका भित्ति भी पाई जाती है, ठीक है। यह प्रकाश संश्लेषण के लिए क्लोरोफिल का प्रयोग करते हैं। अब आपसे पूछा जाएगा प्रकाश संश्लेषण के लिए क्लोरोफिल का जो प्रयोग करते हैं उनको हम किस ग्रुप में रखते हैं? तो उनको हम प्लांटी के ग्रुप में रखते हैं, ठीक है। सभी पौधे प्लांटी के अंतर्गत आते हैं। सभी पौधे क्लोरोफिल का निर्माण करते हैं। क्लोरोफिल का रंग हरा होता है। यह प्रश्न पूछा गया है कि हरे रंग का वर्णक पौधों में कौन सा होता है, तो उसे हम क्लोरोफिल कहते हैं, ठीक है। चलिए आगे बढ़ते हैं। जिन पौधों की शारीरिक संरचना में विभेदीकरण नहीं पाया जाता उन्हें हम क्या कहते हैं? यानी कि उनका विभेदीकरण नहीं कर सकते हैं, ऐसे पौधों को क्या कहते हैं? सेम टू सेम यही प्रश्न आपके mp police से पूछा गया है, ठीक है। चलिए पूरी जानकारी आपको पूरा सिंपल लैंग्वेज में आपको समझा देंगे। यही प्रश्न सेम टू सेम यही प्रश्न कल पूछा गया है, ठीक है। तो सही आंसर हो जाएगा उनको हम thelophyta कहते हैं। देखिए इस वर्ग के पौधों को समानता शैवाल का समानता इसको हम शैवाल कहते हैं। जो शैवाल होते हैं ना वो थैलोफाइट के अंतर्गत ही आते हैं। पूछा जाएगा शैवाल को हम किस श्रेणी में रखते हैं, तो शैवालों को हम थैलोफाइट के अंतर्गत रखते हैं। यह मुख्य रूप से जल में पाए जाते हैं। जो आपका थैलोफाइट्स होते हैं ये मुख्यतः जल के अंतर्गत पाए जाते हैं। तो जल वाले जो पौधे होते हैं उनको हम थैलोफाइट्स कहते हैं, ठीक है। अब इनके उदाहरण देख लीजिए, जैसे आपका कैल्डोफोरा हो गया, स्पाइरोगायरा हो गया, अल्बा हो गया, कारा हो गया, ये सारे के सारे पौधे जो होते हैं वो थैलोफाइट्स के अंतर्गत आते हैं। इनका विभेदीकरण नहीं किया जा सकता है, ठीक है। तो जिन पौधों का विभेदीकरण नहीं कर सकते उन्हें हम thelophyta कहते हैं, ठीक है। चलिए आगे बढ़ते हैं। अगला प्रश्न, ऐसे शाक जिनमें, ये दूसरी Shift में पूछा गया कल mp police के एग्जाम में, ऐसे शाक जिनमें जड़, पत्ती एवं तना नहीं पाया जाता उन्हें हम क्या कहते हैं? तो वो भी आपका थैलोफाइट होता है। क्यों? क्योंकि भाई वो तो जल के अंदर है ना, जल के अंदर है, जल के अंदर है तो क्या करेगा वो, ना तो उसको उसमें आपकी पत्ती पाई जाएंगी, ना तो उसमें जड़ की जरूरत होती है। इसकी जड़ तो पता नहीं कहाँ तक रहती है। जलकुंभी मान लीजिए आप, जलकुंभी, जलकुंभी है, क्या उसकी जड़ का पता लगा सकते हैं आपकी जड़ कहाँ पर है? पता ही नहीं रहता कहाँ पर है जड़। तो जिन पौधों में जड़, पत्ती और तना नहीं पाया जाता उन्हें हम क्या कहते हैं? उन्हें हम thelophyta कहते हैं। mp police के कल वाले सेकेंड Shift में यह प्रश्न पूछा गया था, ठीक है। चलिए तो देखिए thelophyta के अंतर्गत ऐसे शाक आते हैं जिनमें पत्ती तना नहीं पाया जाता है, साथ ही भोजन के संवहन के लिए ऊतक भी नहीं पाए जाते हैं। जो जैसी आपकी जलकुंभी है, ऊतक क्या काम करते हैं? ऊतक यहाँ से जो है यहाँ पर पौधों के पास में भोजन पहुँचाते हैं, लेकिन ये जल के अंदर ही रहते हैं, इनको ऊतक की आवश्यकता ही नहीं होती है, इनको सीधे जल के द्वारा ही भोजन मिल जाता है। तो ऐसे पौधे जिनमें ना तो संवहनी ऊतक पाया जाता है और ना ही इसमें पत्ती पाया जाता है, ना ही इसमें तना पाया जाता है, उन्हें हम thelophyta के अंतर्गत रखते हैं। उदाहरण हमने आपको ऊपर बता ही दिया है, ठीक है। आगे बढ़ लेते हैं।
ऐसे पौधे जिनमें अविकसित अविकसित पत्ती एवं तना तो पाया जाता है लेकिन संवहनी ऊतक नहीं पाया जाता है, उन्हें हम किस ग्रुप में रखते हैं? उन्हें हम ब्रायोफाइटा कहते हैं। देख लीजिए एक बार फिर से समझिए, अविकसित पत्ती यानी कि पत्ती तो होगी लेकिन बहुत छोटी छोटी, बहुत छोटी छोटी, मतलब आप गिन भी नहीं पाएंगे, आप देख भी नहीं पाएंगे, ऐसी पत्ती होती है। तो अविकसित पत्ती होती है, अविकसित तना होता है, ठीक है, लेकिन संवहनी ऊतक भी नहीं पाया जाता है, ठीक है, और संवहनी ऊतक तो बिल्कुल पाया ही नहीं जाता है, ठीक है। इनको हम क्या कहते हैं? उनको हम ब्रायोफाइटा के अंतर्गत रखते हैं, यानी कि पत्ती और तना होगा लेकिन बहुत ही कम होगा और संवहनी ऊतक नहीं होगा, खाना पहुंचाने वाला वो ऊतक नहीं होगा, उसे हम ब्रायोफाइटा के अंतर्गत रखेंगे। देख लीजिए, इन पौधों में पत्ती और तना तो पाया जाता है लेकिन भोजन के संवहन के लिए ऊतक नहीं पाया जाता, ठीक है। वो ऊतक क्या करता है? भोजन को पौधों तक पहुंचाता है, तो यही ऊतक इसमें नहीं पाया जाता है, पत्ती और तना तो पाया जाता है लेकिन अविकसित होता है, उसे हम ब्रायोफाइटा के अंतर्गत रखते हैं। अभी उदाहरण भी इसका हम कराने वाले हैं, ठीक है। ऐसे पौधे जिनमें जड़, पत्ती और तना, संवहनी ऊतक सब कुछ पाया जाता है, उन्हें क्या कहते हैं? जड़ भी रहेगा, पत्ती भी रहेगा, तना भी रहेगा और संवहनी ऊतक भी पाए जाएंगे, उन्हें क्या कहेंगे? उन्हें टेरियोफाइटा कहते हैं, टेरिडोफाइटा उन्हें हम कहते हैं। तो अभी ये ऊपर वाले दो प्रश्न पूछे जा चुके हैं, आज और कल में आपसे ये प्रश्न पूछा जाएगा कि जिसमें पत्ती भी होता है, तना भी होता है और संवहनी ऊतक भी होता है, उन्हें क्या कहते हैं? उन्हें हम टेरिडोफाइट्स कहते हैं। देख लीजिए, इस तरह के पौधों में जड़, पत्ती और तना साथ ही साथ भोजन के लिए संवहनी ऊतक भी होता है, इसे हम क्या कहते हैं? टेरिडोफाइट्स कहते हैं। लेकिन इसमें फूल नहीं पाए जाते हैं, याद रखना, टेरिडोफाइट्स में फूल नहीं पाए जाते हैं, ठीक है। चलिए भाई आगे बढ़ते हैं, अगला प्रश्न क्या पूछा गया है देख लीजिए। mp police के ऊपर वाले प्रश्न हमने करा दिए, अब ये प्रश्न आपका आबकारी का है। पादप जगत का सबसे बड़ा वर्ग कौन सा है? आबकारी में भी पूछा था, पटवारी में भी पूछा था। सही आंसर है थैलोफाइटा जो है वो पादप जगत का सबसे बड़ा वर्ग है। आगे ये प्रश्न आपके एग्जाम में बनेगा, देख लीजिए। थैलोफाइटा पादप जगत का सबसे बड़ा वर्ग है, इसके अंतर्गत लाइकेन, कवक और शैवाल, जीवाणु यही आते हैं। और आपको ज़्यादातर आपको पादपों में क्या देखने को मिलता है? आपको शैवाल, लाइकेन, कवक और जीवाणु यही सबसे ज़्यादा देखने को मिलते हैं, क्योंकि सबसे ज़्यादा आपके पृथ्वी पर क्या है? सबसे ज़्यादा आपका जल है, ठीक है ना, जल है। और जल में क्या पाया जाता है? जल में ही आपका कवक होता है, शैवाल होता है, लाइकेन होता है, ये सब कहाँ पाए जाते हैं? जल में ही पाए जाते हैं। तो सबसे बड़ा वर्ग कौन सा हो जाएगा? थैलोफाइटा पादप जगत का सबसे बड़ा वर्ग होता है, ठीक है। पादप जगत का उभयचर किसे कहा जाता है? यह भी आपका आबकारी में ही पूछा गया है। सही आंसर ब्रायोफाइटा को पादप जगत का उभयचर कहा जाता है। क्यों कहा जाता है, आइए देख लेते हैं। तो ब्रायोफाइटा को पादप जगत का उभयचर कहा जाता है क्योंकि यह आधे स्थल और आधे जल में होते हैं, ठीक है ना। आधे तो स्थल में होंगे यानी आधे जमीन पर होंगे और आधे जल में होंगे। कौन कौन से देख लीजिए, जो आपकी काई होती है, काई, जो आपकी काई हो गई, हॉर्न वाट्स हो गया, लीवर वाट्स हो गया, ये तीनों आपके ब्रायोफाइटा के उदाहरण होते हैं। काई को आपने देखा है, काई जिसे हम मांस कहते हैं, आप कभी अपने नल के आसपास देखें जहाँ पर नल लगा है, हैंडपंप लगा है, उसके आसपास आपको काई दिखाई देगी। अब ये काई क्या होती है?
आधी तो आपको जल में दिखाई देगी और आधी आपको मिट्टी पर दिखाई देती है। तो ये काई किसका उदाहरण हो जाएगा? काई आपका ब्रायोफाइटा का उदाहरण हो जाएगा। हॉर्न वाटर्स और लीवर वाटर्स क्या होता है? ये दोनों जो है एक तरह के आपके जल वाले ही पौधे होते हैं, जहां पर आपको कीचड़ देखने को मिलेगा, बहुत सारा कीचड़ होगा, वहां पर ये पौधे आपको देखने को मिलेंगे, क्योंकि ये आधे जल में होंगे और आधे कीचड़ पर होंगे, इसलिए इन्हें उभयचर कहा जाता है। उभय का मतलब समझते हैं, जो जल में भी रहे और बाहर भी रहे उसे उभयचर कहते हैं। जैसे आपका मेढक हो गया, ठीक है, ये उभयचरी प्राणी होते हैं, ठीक है ना। चलिए भाई आगे बढ़ते हैं। पादप जगत का सरीसृप किसे कहा जाता है? तो टेरिडोफाइट्स जो होते हैं, जो टेरिडोफाइटा होते हैं, उन्हें पादप जगत का सरीसृप कहा जाता है। mp police में आगे यह प्रश्न पूछा जाएगा। सही आंसर है, इसे पादप जगत का सरीसृप कहा जाता है क्योंकि यह केवल और केवल स्थल पर ही पाए जाते हैं। जितने भी ये पौधे होंगे टेरिडोफाइटा, ये केवल केवल स्थल पर पाए जाते हैं। आप सरीसृप का मतलब समझते हैं, जो आपका सांप होता है, जो छिपक छिपकली होती हैं, जो रेंग कर चलते हैं, उन्हें सरीसृप कहा जाता है, ठीक है। और ये आपको हमेशा हमेशा स्थल पर ही देखने को मिलेंगे। सरीसृप जो होते हैं वो स्थल पर ही देखने को मिलते हैं। तो टेरिडोफाइटा पादप जगत का सरीसृप है, ठीक है। उदाहरण की बात करें तो जो आपका फर्न होता है, हॉर्सवेल जो होता है, ये आपका टेरिडोफाइटा के अंतर्गत आता है। फर्न का मतलब समझते हैं, आपने कभी-कभी गार्डन्स में देखे होंगे, जो आपके ऐसे लगे रहते हैं ना, ऐसे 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 पत्तियां उनकी कटी कटी होती हैं, ठीक है ना, जो सजावटी पौधे होते हैं वो आपके फर्न होते हैं और वो आपको स्थल पर ही देखने को मिलते हैं, हरे कलर के होते हैं ऐसे ऐसे, ठीक है। उन्हें मोर पंखी कुछ लोग कहते हैं, मोर पंखी है, मोर पंखी है, वो आपका फर्न होता है, ठीक है। आगे बढ़ते हैं, जिन शाकों में फूल नहीं पाए जाते, ये आपका mp police में कल पूछा गया है, ठीक है। चार से पांच प्रश्न पूछे गए हैं आपके पादप जगत के, तो महत्वपूर्ण है। mp police में कल पूछा गया, जिन शाकों में फूल नहीं पाए जाते हैं उन्हें क्या कहते हैं? उन्हें हम क्रिप्टोगैमी कहते हैं। क्या कहते हैं? क्रिप्टोगैमी कहते हैं। देखिए, ऐसे शाक जिनमें फूल नहीं पाया जाता है उन्हें हम क्रिप्टोगैमिक कहते हैं। ब्रायोफाइटा, थैलोफाईटा और टेरिडोफाइटा, ये तीनों इसी के अंतर्गत आते हैं। तो पूछा जाएगा, ऑप्शन में दिया रहेगा इनमें से कौन सा क्रिप्टोगैमी नहीं है, और ये ऑप्शन दिया रहे ब्रायोफाइटा, थैलोफाईटा, टेरिडोफाइटा। तो ये तीनों तो क्रिप्टोगैमी है क्योंकि इनमें पुष्प पाया जाता है, फूल पाया जाता है, लेकिन इनके अलावा जो होगा वो आपका क्रिप्टोगैमी नहीं होगा, वो जिम्नोस्पर्म होगा। और वो कौन सा होगा उसको हम आगे पढ़ाने वाले हैं, जिम्नोस्पर्म भी, ठीक है। चलिए, विश्व के सबसे लंबे पौधे सिकोया को किस श्रेणी में रखा जाता है? तो जो सिकोया होता है आपका, उसे हम जिम्नोस्पर्म श्रेणी में रखते हैं। अब ये जिम्नोस्पर्म क्या होते हैं? तो ऐसे पौधे जिनके बीज बाहर पाए जाते हैं उन्हें हम जिम्नोस्पर्म कहते हैं, इनमें फूल भी पाया जाता है, ठीक है। तो ऐसे पौधे जिनके बीज बाहर पाए जाते हैं, ये प्रश्न बनेगा, ऐसे पौधे जिनके बीज बाहर पाए जाते हैं उन्हें क्या कहते हैं? उन्हें हम जिम्नोस्पर्म कहते हैं। आगे ये प्रश्न बन सकता है। देखिए, उदाहरण की बात करें तो जो आपका चीड़ का पेड़ होता है और सिकोया हो गया, साइकस हो गया, ये तीनों जिम्नोस्पर्म के उदाहरण होते हैं, ठीक है।
किस पौधे को जीवित जीवाश्म कहा जाता है? यह प्रश्न भी आपका पूछा गया है। सही आंसर हो जाएगा साइकस। साइकस एक ऐसा पौधा है जिसे जीवित जीवाश्म कहते हैं। क्यों कहते हैं तो देख लीजिए, साइकस को जीवित जीवाश्म कहा जाता है क्योंकि इसका आधा भाग हरा होता है और आधा भाग सूखा रहता है। तो ऐसे आपका एक पौधा होता है साइकस, इसमें ये आपका डंठल होगा ये तो सूखा रहेगा, लेकिन जो यहाँ पर फल होता है वो आपका हरा रहता है। तो ये आपका क्या होता है, जीवित जीवाश्म होता है। जीवाश्म का मतलब मरा हुआ, लेकिन मरा हुआ तो ये है, इसमें जीवित भी है, तो ये क्या है, साइकस का पौधा आपका जीवित जीवाश्म होता है। ठीक है, साबूदाना जो है ना, अभी तक किसी को पता ही नहीं होगा, बहुत से लोगों को नहीं पता साबूदाना किससे प्राप्त करते हैं। तो साबूदाना जो है वो साइकस पौधे से ही प्राप्त किया जाता है। ठीक है, चलिए आगे बढ़ते हैं। जिनके बीज अंदर होते हैं उन्हें हम क्या कहते हैं? तो जिनके बीज अंदर पाए जाते हैं उन्हें हम एंजियोस्पर्म कहते हैं। जिनके बीज बाहर होंगे उन्हें जिम्नोस्पर्म, जिसके बीज अंदर होंगे उन्हें हम एंजियोस्पर्म कहते हैं। उदाहरण की बात करें तो नींबू, पपीता, सेब। आपने देखा है सेब के बीज अंदर पाए जाते हैं, नींबू के बीज अंदर पाए जाते हैं, पपीता के बीज भी आपके अंदर ही पाए जाते हैं, तो इन्हें हम एंजियोस्पर्म कहते हैं। ठीक है, अब यहाँ से एक बीजपत्री, द्विबीजपत्री से प्रश्न पूछा जाता है, तो इनमें से एक बीजपत्री पौधा कौन-कौन सा है? तो एक बीजपत्री वाले सभी पौधों को आइए आपको दिखा देते हैं। तो देखिए, धान हो गया, गेहूं हो गया, जौ हो गया, बाजरा, आलू, गन्ना, मक्का, हल्दी, अदरक, बांस, ये जितने भी हैं ये एक बीजपत्री होते हैं। अगर आप इन्हें तोड़ेंगे तो इन्हें केवल एक, मतलब आपको एक ही बीज देखने को मिलेगा। अगर इस बीज को आप तोड़ेंगे तो ये टूट जाएगा, पूरा ही टूट जाएगा, यानी कि इसमें दो बीज पत्र नहीं देखने को मिलते हैं, केवल एक बीज पत्र होता है। धान, गेहूं, जौ, बाजरा, आलू, गन्ना, मक्का, हल्दी, अदरक, बांस। आगे प्रश्न बनेगा इनमें से कौन सा एक बीजपत्री है, इनमें से कौन सा द्विबीजपत्री है। ठीक है, चलिए अब द्विबीजपत्री की बात कर ले तो द्विबीजपत्री पौधे कौन कौन से होते हैं? तो जिनको तोड़ने पर दो पत्र प्राप्त होते हैं उनको द्विबीजपत्री कहते हैं। जैसे चना, अभी आपका चना है भाई, हमारी थोड़ी मतलब जो आपकी क्या कहते हैं आर्ट है वो थोड़ा गड़बड़ है हमारा, है ना, तो उस पर ध्यान मत देना। ये आपका चना है। अब चना को अगर आप बीच में से तोड़ेंगे तो आपको दो पत्र प्राप्त होगा, एक चना इधर एक चना इधर, ठीक है, अलग अलग बराबर बराबर आकार का। तो द्वि द्विबीजपत्री होती है। मटर है आपकी मटर, मटर को तोड़ेंगे तो बराबर बराबर हिस्सा प्राप्त होगा, ठीक है ना। सोयाबीन हो गया, सेब हो गया, सेब को काटेंगे तो उसके दो बीज इधर होते हैं, दो बीज इधर होते हैं, यानी कि वो द्विबीजपत्री होते हैं जिनको बराबर बराबर भागों में काटा जा सकता है, ठीक है। तो चना, मटर, सोयाबीन, सेब ये आपके द्विबीजपत्री के अंतर्गत आ जाते हैं, ठीक है। चलिए, तो ये आपके लिए महत्वपूर्ण वीडियो था। वीडियो पसंद आए वीडियो को लाइक कर दीजिए, चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए और शेयर कर दीजिए हर एक ग्रुप में अपने दोस्तों के पास में, जो भी आपका दोस्त mp police का एग्जाम दे रहा हो, ठीक है। ये हमारा Telegram चैनल है, डिस्कस ग्रुप है, Success Junction Live. यहाँ पर आपको सभी जो आपकी free study material है वो आपको यहाँ पर मिल जाएगा। मैथ की बहुत सारी किताबें, बहुत सारी फार्मूला बुक, राकेश यादव सर के क्लास नोट्स और आपके बहुत सारी किताबें जो है मैथ्स की वो यहाँ पर आपको पीडीएफ फॉर्म में मिल जाएंगी। इसकी लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दी गई है, वहाँ से आप जाकर के ज्वाइन कर लीजिए और फ्री में सारी किताबें डाउनलोड कर लीजिए पीडीएफ फॉर्म में। एमपीजी के वगैरह बहुत किताबें डली हुई हैं, ठीक है। ये हमारा दूसरा Telegram चैनल है जिस जो पीडीएफ के लिए है, जो आपका एग्जाम एनालिसिस चल रहा है उसका पीडीएफ 24 घंटे बाद यहाँ पर अपलोड कर दिया जाता है। तो कल वाला पीडीएफ आज दोपहर में 12 बजे अपलोड हो जाएगा। तो इसका नाम है Success Junction, ये Telegram ऑफिशियल Telegram चैनल है, इसकी भी लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दी गई है, इसको भी आप ज्वाइन कर लीजिए। यहाँ पर आपको हर एक एग्जाम के हर एक Shift का एग्जाम एनालिसिस की पीडीएफ जो है 24 घंटे बाद आपको मिल जाया करेगी, ठीक है। चलिए, तो वीडियो कैसा लगा भाई कमेंट बॉक्स में कमेंट करके जरूर बताना। इसके बाद में हम नृत्य वाली वीडियो लेकर के आने वाले हैं, क्योंकि नृत्य से भी लगातार 2 से 3 प्रश्न तो नृत्य के पूछे ही जा रहे हैं स्टैटिक जीके में, तो नृत्य वाली वीडियो भी लेकर के हम आने वाले हैं। बाकी आपका 1st Shift का एग्जाम एनालिसिस 11:30 बजे आपका एग्जाम छूटेगा, तो 11:30 बजे ही हम आपका एग्जाम एनालिसिस लेने की कोशिश करेंगे। लेकिन आपका जो प्रश्न बहुत सारे होते हैं, बहुत सारे प्रश्न ढूंढने पड़ते हैं, दोस्त लोग भेजते हैं, उसके बाद में जो है जो ऑथेंटिक प्रश्न हमारे पास में आ जाते हैं उनको लेकर के हम जो है आपकी एग्जाम एनालिसिस वीडियो बनाते हैं। तो 1 से 1.5 घंटे का टाइम लग जाता है। तो 11:30 बजे अगर आपका एग्जाम है तो 12:30 या फिर 1 बजे तक आपको 1st Shift का डिटेल एग्जाम एनालिसिस देखने को मिल जाएगा, ठीक है। तो चलिए जल्द ही मिलते हैं एग्जाम एनालिसिस वाली वीडियो में, तब तक के लिए नमस्कार, धन्यवाद। और अपने प्रश्नों को मेरे भाई आपसे निवेदन है अपने नाम के साथ में व्हाट्सएप कर दीजिएगा seven zero five two five four seven double zero three. एक प्रश्न याद है, दो प्रश्न याद है, जितने ही प्रश्न आपको याद है इस नंबर पर अपने नाम के साथ में जरूर व्हाट्सएप कीजिएगा, आपका नाम भी जो है वीडियो में लिया जाएगा। चलिए जल्द ही मिलते हैं, तब तक के लिए नमस्कार, धन्यवाद।